ओव नमाश शिवाय शावन मास क्रिश्ण पर्ष मंगलवार दस्मी तिथी दिन में 7 बज़कर 50 मिनट तक लगी रहेगी तत पस्चात एकादशी तिथी प्रारंभ हो जाएगी चंद्रमा रोहरी नक्षत्र में दिन में 12 बज़कर 40 मिनट तक चलते रहेंगे तत पस्चात मुरिकशीरा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे जिसके नक्षत्र स्वामी मंगल देव हैं आज के जन्मे जातक सुन्दर, चंचल, धैरेवान, धनी तथा सौकीन होते हैं ऐसे जातक प्रतिभाशाली, तीब्र अस्मरण सक्ती वाले, कारे करने में निपुड, दूसरों की बात समझने में कुशल, सटीक तर्क करने वाले, लाटरी त्यादी में रुची रखने वाले, कुशल नेतृत की छमता वाले, उन्नती गामी और उच्चा भिलासी भी होते यदि सहयोगी लगन रहा, सुक्र चंद्रमा और मंगल की स्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे, चंद्रमा आज भी ब्रिश राशी में ही चलते रहेंगे, जिसके राशी स्वामी सुक्र देव है मेश राशी के जातकों की धन संबंधी मामलों में पहले से बहतर इस्थिती होती जाएगी, कोशिश काम्याब होगी और रचनात्मक क्रिया सीलता बनी रहेगी, वारी का परिशकरण होगा और मित्रों का सहयोग बना रहेगा, आपके प्रयासों में ब्रिध्धी होगी और बेवसाई की योजनाएं फलिभूत होंगी, साजेदारी और नई कारी योजनाओं के लिए आज का दिन अन्कूल है, चंद्रमा मंगल के नक्षत्र में चल रहे हैं, इसलिए शारिरिक और मानसी कूर्जा बनी रहेगी, संतान संबंधी मामलों में आत्मिश्वास बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिध्ध होगा और रचनात्मा प्रयास सार्थक होंगे बिद्यार्थियों के स्वास संबंधी मामलों में सावधानी अपिर्चित है, आत्मिश्वास और क्रिया सीलता में कमी और चल रहे कामों में रुकावट की संभावना भी बनती है चन्द्रमा का मंगल के नक्षत्र में होना स्वास संबंधी समस्याओं का पकड़ में ना आना संभावित है हलाकि आर्थिक लाव मन मुताविक बना रहेगा, निर्णे लेने की चमता में उतार चड़ाव और मानसिक सक्रियता में भरम की इस्थिती काइम रहेगी मगर कारे छेत्र में अस्थाई तो बना रहेगा और साजेदारी सफल रहेगी संतान संबंधी जिम्मेदारियां पूरी होंगी विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलतादायक से धोगा और परिवार में हर्स और खुशी का माहौल बना रहेगा नित्वन राशी के जात्कों के बौधिक छमता में उतार चड़ाव संभावित है मगर रचनात्म क्रियाशीलता बनी रहेगी चंद्रमा आपकी राशी से बारवें चल रहे हैं दिन चर्या सकारात्म कुर्जा से भरपूर रहेगी घर, ग्रिहस्ती, संतान और स्वजनों पर निवेश की इस्थिती बनी रहेगी मगर स्वात संबंदी सावधानिया रखनी चाहिए हाला कि ब्यावसाइक पेरणा जारी रहेगी कारी ओजिनाओं की निरंतरता बनी रहेगी साजेदारी के प्रस्ताव लावधायक रहेंगे आर्थिक लाव मन मुताविक मिलता रहेगा और सिक्षा प्रतियोगिता में सफ़लता संभावित है प्रयास जारी रखें करकराश के जात्गों के लिए आएकी इस्थिती मन मुताविक बनी रहेगी आज चंद्रमा मंगल के नक्षत्र में चल रहे हैं, इसलिए हर काम करने के प्रति उत्साह बना रहेगा और कारे छेदर के बिस्तार की मानसिक्ता में ब्रिद्धी होगी सरकारी विभाग से सहयोग मिलता रहेगा और नई कार्योजनाओं में भागी दारी सुनिशित रहेगी मगर संतान संबंदी मामलों में मानसिक दबाव बना रहेगा और संबंदित मामलों में यात्रा या प्रवास की इस्तिती संभावित है बिद्ध्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा परिश्रम में सहयोग मिलेगा और सफलता संभावित है और पारिवारिक तालमेल बनाए रखें सिंग राशी के जात्कों के लिए चंद्रमाद दस्वे भाव में उच्छ के होकर मंगल के नक्षत्र में चल रहे हैं कारे छेत के प्रती निरंतर विकास और लाव का संकेत मिलता है नई कारी वजनाओं में सहयोग और उसके प्रती होने वाले प्रयासों में अधिकारियों की प्रेरणा वर्शासन सत्ता का सहयोग भी सामिल रहेगा आठिक लाव की स्थिती अच्छी रहेगी और किया गया प्रयास हर काम के प्रती सफल रहेगा साथ ही सुगत्यों में और वृद्धी होगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा विद्यार्थियों के लिए आज मेहनत वाला दिन होगा पूरे उत्साह से प्रयास जारी रखें सफल रहेंगे कन्याराशी के जातकों के लिए कारे छेतर में चलिया रही रुकावटों में कमी आएगी और आत्मिश्वास में विद्धी होगी कारे छेतर में सहयोग मिलेगा और उन्नती के मार्ग प्रसस्त होंगे नई ब्यावसाईक योजनाव में रचनात्मा प्रवरित्ती बनी रहेगी और आखिक लावमन मुताबिक बना रहेगा लेकिन स्वास्त संबंधी जाटिलताओं पर भ्यान रखना चाहिए साज्यदारी के काम आज के लिए लावधायक रहेंगे और व्यावसाईक यात्रा के योग बनते हैं विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें तूला राशी वाले जातकों के लिए स्वास्त संबंधी यावसक सावधानी रखनी चाहिए चंद्रमा का मंगल के नक्षत्र में होना स्वास्त संबंधी जटिलताओं का संकेथ देता है हाला कि कारेश्षत्र में सहयोग जारी रहेगा और विकास की गती बनी रहेगी संबंधीत मामलों में यात्रा संभावित है रुके हुए काम संबंध होंगे साजेदारी के कामों में लाव और जमीन मकान वाहन इत्यादी संबंधी योग जारी रहेगा आतिक लावाव के मेहनत के अनुसार बना रहेगा माता के स्वास के चिंता बढ़ सकती है मिद्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी और परिश्रम सार्थक होगा मगर वाहन सावधानी से चलाएं ब्रिश्चिक राशिके जात्कों के लिए चंद्रमा का मंगल के नक्षत्र में होना सहयोगी प्रभाव में माना जाएगा पत्नी के असास्त के उतार चड़ाओं में सुधार होगा और पहले की परेशानियों की पूर्णरा वृत्ती में कमी आएगी मगर साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा और नए प्रस्ताव सामने आएंगे आज संबंधी मामलों में सुधार होगा और यात्रा का योग बनता है पारिवारिक दायित की पूर्टी होगी और वैवाहिक प्रस्ताव अन्पूल रहेंगे विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा है अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा और स्वास संबंधी आवस्चक सावधानी बनाए रखें धनूराशिवाले जात्कों को स्वास संबंधी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए कार योजनाओं में रुकावट का संकेत मिलता है आप की रासी से चंद्रमा का छट में बैशना सरकारी सहयोग में कमी और मन मुताविक काम के ना होने का संकेत करता है हाला कि ब्रिहस्पती का अपने नक्षत्र में होने से नई कार योजनाओं में सहयोग और सकारात्मा प्रेरणा मिलती रहेगी साजेदारी के प्रस्ताव लावदायक रहेंगे आठे किस्थिती में सुधार होगा और वयवाही प्रस्तावों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिर्ध होगा और आत्मिश्वास में दिद्धी होगी मकर राशी के जात्कों के लिए आत्मिश्वास में पिद्धी होगी और नई उर्जा का हिसास होगा पहले की चलिया रही दिकतों में सुधार होगा और कारेच छेत्र में उन्नती का मार्श प्रसस्त होगा चंद्रमा के मंगल के नक्षत्र में चलने से आत्म संतुष्टी में थोड़ी कमी, कामों में रुकावट और पारिवारिक चिंता की मनोगृत्ती संभावित है हाला कि कारे छेत्र में आपकी दक्षता बढ़ी रहेगी और सम्मान के पात्र बनेंगे आर्थिक लाव सामान रहेगा और संतान संबंधी शुख समाचार मिल सकता है विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा होगा शिक्षा प्रत योगिता में सफलता मिलेगी और प्रयास सार्थक होंगे कुंपरासि के जातक पारिवारिक सुख संतुष्टी और सुकून महसूस करेंगे माता के स्वास्त की चिंता में कमी मगर नीजी निवेश के प्रस्ताव सामने आएंगे स्वास्त संबंधी सावधानी रखनी चाहिए मानसिक और स्फिर्टा के साथ सरकारी कामकाज में हस्तक छेप संभावित है हाला कि कारे छेत में वुर्जा बनी रहेगी भूमी और वाहन लेने का योग भी जारी है नई कारी और जनाव में सहयोग मिलेगा और उन्नती के मार प्रसस्त होंगे आर्थिक लाह भाग गिवस अच्छा होगा वैवाइक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा विद्याथियों को मेहनत करनी पड़ेगी सफलता संभावित है मीन राशिके जात्कों के लिए रचनात्मक प्रयासों में सुधार होगा मगर कारे छिदर के विस्तार में मानसी कोश्थिरता कायम रहेगी हाला कि उच्च अधिकारीयों का सहीयोग और पारिवारिक प्रेणा लावधायक सिद्ध होगी नई कारी उजनाओं में आपके प्रयास सार्थक होंगे और साजयेदारी के काम लावधायक रहेगे कर दो कर दो कर दो दो